नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Smart meter ग्राहकों को लोड से ज्यादा बिजली खर्च करने पर जुर्माना नहीं। राज्य में भूजल को दुरुस्त करने के लिए बनेगी SOP. पाँच से सात जून तक काला बिल्ला लगाकर वाहन चलाएंगे परिवहन कर्मी। Banka में सोना तलाशने का काम जारी। Asia Cup 2023 में पाकिस्तान के hybrid model के पक्ष में नहीं भारत। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Smart meter ग्राहकों को लोड से ज्यादा बिजली खर्च करने पर जुर्माना नहीं। सूबे के बिजली आपूर्ति कंपनियों के द्वारा यह जानकारी दी गई है कि स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने के बाद अगले छह महीने तक अगर बिजली उपभोक्ताओं के द्वारा लोड से अधिक बिजली उठाया जाता है तो इसके लिए उपभोक्ताओं को जुर्माना देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बता दें कि छह महीने की अवधि तक वास्तविक लोड और खपत के आधार पर ही उपभोक्ताओं को बिजली बिल चुकाने होंगे, लेकिन अगर छह महीने के बाद उपभोक्ताओं के द्वारा लोड से अधिक बिजली उठाई जाती है तो उनके बिजली बिल में जुर्माना जोड़ दिया जाएगा। हालांकि इससे पहले उपभोक्ताओं को मोबाइल ऐप पर या एसएमएस के माध्यम से इसकी जानकारी दे दी जाएगी। बता दें, कंपनी की ओर से इसकी मंजूरी को लेकर बिहार विद्युत विनियामक आयोग में याचिका दाखिल करवाई गई है और साथ ही आयोग के निर्देश के आधार पर कंपनियों के द्वारा इससे संबंधित प्रारूप पर आम लोगों से तेरह जून तक सुझाव मांगा है। पाँच से सात जून तक काला बिल्ला लगाकर वाहन चलाएंगे परिवहन कर्मी। All India road transport workers federation के प्रदेश उपाध्यक्ष अंजनी प्रसाद की अध्यक्षता में बिहार की राजधानी पटना के जमाल रोड स्थित सूर्या कॉम्प्लेक्स में बिहार राज्य कमेटी की एक बैठक आयोजित की गई थी, जिसका उद्घाटन फेडरेशन के राष्ट्रीय महासचिव और लैक्स मैया के द्वारा की गई। मालूम हो कि इस बैठक में बिहार के सभी जिलों से फेडरेशन के वर्किंग कमेटी के सदस्यों ने हिस्सा लिया था और यह निर्णय लिया कि वे सभी अपनी विभिन्न मांगों को लेकर पाँच से सात जून तक काला बिल्ला लगाकर गाड़ी का परिचालन करेंगे। इसके बाद फिर आठ जून को सभी जिला मुख्यालयों पर विरोध प्रदर्शन किया जाएगा और फिर एक सितंबर को एक दिवसीय राज्य स्तरीय हड़ताल रहेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनकी मांग है कि पथ परिवहन सड़क सुरक्षा विधेयक दो हज़ार उन्नीस की पूरी तरह वापस ले लिया जाए और साथ ही परिवहन कर्मियों को सामाजिक सुरक्षा योजना का लाभ दिया जाए एवं अन्य स्थानीय मुद्दा शामिल है। राज्य में भूजल को दुरुस्त करने के लिए बनेगी SOP. बिहार में बारिश के समय बाढ़ और गर्मी के समय सुखाड़ की समस्या होती है। ऐसे में सुखाड़ की समस्या को देखते हुए भूजल की समस्या को दुरुस्त करने के लिए केंद्र सरकार के द्वारा मीटिंग कर सभी राज्यों को SOP जारी किया है। बता दें कि इस SOP के अंतर्गत उन सभी बिंदुओं पर चर्चा की गई जिससे कि भूजल की स्थिति को ठीक किया जा सके। मालूम हो कि भूजल के गिरते स्तर को बेहतर बनाया जा सके, इसके लिए क्रिटिकल इलाकों में निजी बोरिंग पर भी अंकुश लगाया जाएगा। बता दें कि इसके लिए समय तय होगा और निजी बोरिंग कराने में प्रशासनिक प्रक्रिया पूरी की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सेंट्रल ground water board की रिपोर्ट के अनुसार क्रिटिकल जोन में जो एरिया आते हैं उनमें भोजपुर में एक, मुजफ्फरपुर में एक, नालंदा में एक, पटना में तीन, वैशाली में दो, शेखपुरा में एक और समस्तीपुर के एक ब्लॉक शामिल है। मालूम हो कि यहाँ पानी की निकासी तेजी से हो रही है, लेकिन पानी वापस धरती में नहीं जा रही।
UPSC ने फिर बदला प्रश्न पूछने का पैटर्न। बीते दिन UPSC 2023 की प्रारंभिक परीक्षा ली गई, जिसमें पहला पेपर जनरल स्टडीज सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक चला और दूसरा पेपर सी सेट ढाई बजे से चार तीस बजे तक हुआ। बता दें कि सिविल सेवा के विशेषज्ञ गुरु एम रहमान के द्वारा बीते दिन हुए UPSC परीक्षा के प्रश्नों के पैटर्न के बारे में जानकारी देते हुए बताया गया कि इस बार परीक्षा में पूछे गए प्रश्न पूर्व की वर्षों की भांति अलग तरीके से थी। उन्होंने बताया कि इस बार की परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों के द्वारा अगर गहराई से अध्ययन नहीं किया गया होगा तो उत्तर का चुनाव करने में कठिनाई आई होगी। बता दें कि उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अगर कट ऑफ की बात करें तो वह पचासी के आसपास रहने की संभावना है। Banka में सोना तलाशने का काम जारी। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा बिहार के Banka में जमीन से सोना तलाशने का काम जारी है। बता दें कि अभी तक हुए खुदाई में तीन अलग अलग तरह के मेटल मिले हैं, जिनमें से एक सोने की तरह चमकने वाला पीले रंग का मेटल भी है। हालांकि ये क्या है इस बारे में आधिकारिक तौर पर अब तक कोई जानकारी सामने नहीं आई है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार अब तक अट्ठाईस बॉक्स सैंपल को कलेक्ट किया गया है, जिसे जीएसआई के तीन सेंटर जो कि पटना, कोलकाता और दिल्ली में स्थित है, वहां भेजा गया है। मालूम हो कि लैब में सैंपल के जाँच होने के बाद ये स्पष्ट हो पाएगा कि खुदाई के दौरान निकली मेटल असल में है क्या। बता दें कि अब तक जीएसआई के द्वारा इक्यावन डेसिमल जमीन की खुदाई की जा चुकी है। Patna Junction पर जून से यात्रियों को मिलेगी नई सुविधा। जून महीने से यात्रियों को Patna Junction पर नई सुविधा मिलने वाली है। बता दें कि Patna Junction के प्लेटफॉर्म नंबर 10 पर यात्रियों की सहूलियत के लिए लिफ्ट का निर्माण किया जा रहा है, जो कि जून सप्ताह से शुरू हो जाएगा। मालूम हो कि अगर इस लिफ्ट का निर्माण हो जाता है तो प्लेटफॉर्म नंबर 10 से प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर जाना यात्रियों के लिए आसान हो जाएगा। बता दें कि फिलहाल लिफ्ट के बाहरी हिस्सा तैयार हो चुका है और वर्तमान में भीतरी हिस्से पर काम किया जा रहा है। इसके अलावा प्लेटफॉर्म नंबर चार से पांच पर एस्केलेटर लगाने का भी काम किया जा रहा है। हालांकि एस्केलेटर के शुरू होने में थोड़ा समय लगेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि लिफ्ट और एस्केलेटर का निर्माण कुल साठ लाख रुपए की लागत से पूरा किया जा रहा। parcel truck से हो रही शराब तस्करी को पुलिस ने पकड़ा। बिहार में शराब बनती है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी हमें आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। बता दें कि ताजा मामला बिहार की राजधानी पटना से सटे बिहटा थाना इलाके का है, जहां मद्य निषेध विभाग पटना की गुप्त सूचना के आधार पर बिहटा पुलिस के द्वारा अमहरा गाँव स्थित एक गोडाउन से हरियाणा नंबर वाले पार्सल वाहन ट्रक से छापेमारी कर भारी मात्रा में अवैध शराब की खेप बरामद की गई है और साथ ही एक युवक की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान अमहरा गांव निवासी विशाल कुमार के रूप में की गई है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा उस पार्सल वाहन ट्रक को भी जब्त कर लिया गया है। मालूम हो कि अवैध शराब की कीमत लगभग आठ से दस लाख रुपए बताई जा रही है। छब्बीस जून को NOU का दीक्षांत समारोह। NOU यानी कि नालंदा खुला विश्वविद्यालय का दीक्षांत समारोह 26 जून को होने वाला है। बता दें कि यह कार्यक्रम बिहार की राजधानी पटना में स्थित बापू सभागार के सम्राट अशोक कन्वेंशन सेंटर में दोपहर एक बजे से आयोजित किया जाएगा, जिसमें वार्षिक परीक्षा दो के स्नातकोत्तर पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा तथा स्नातक परीक्षाओं में उत्तीर्ण सभी विद्यार्थियों को उपाधि पत्र प्रदान किया जाएगा। ऐसे में NOU के इच्छुक छात्र जो दीक्षांत समारोह में शामिल होना चाहते हैं उन्हें इसके लिए आवेदन करना होगा, जिसकी शुरुआत आज यानी कि उनतीस मई से हो गई है, जो कि इक्कीस जून तक चलेगी। बता दें कि छात्र ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों तरीके से आवेदन कर सकते हैं। वहीं वैसे छात्र जो किसी कारण से दीक्षांत समारोह में भाग नहीं ले पाते हैं, वे समारोह समाप्ति के बाद किसी भी कार्य दिवस को NOU के कार्यालय में पहुंचकर अपनी उपाधि प्राप्त कर सकते हैं। फुटबॉल पर आधारित बिहारी लड़कों की कहानी पर बनी फिल्म इस दिन होगी रिलीज। जाने माने डायरेक्टर मनीष तिवारी के नई फिल्म एनएफडीसी द्वारा निर्मित और भारतीय स्टूडियोज द्वारा प्रस्तुत फिल्म चिड़ियाखाना, जो कि फुटबॉल पर आधारित बिहारी लड़कों की कहानी है, उसे प्लाटून वन के द्वारा 2 जून को रिलीज किया जा रहा है। बता दें कि इस फिल्म में किरदार के रूप में सांसद और एक्टर रविकिशन, ऋत्विक सहोर, अवनीत कौर, प्रशांत नारायण, राजेश्वरी सचदेव, गोविंद नामदेव, अंजन श्रीवास्तव नजर आने वाले हैं। वह इस फिल्म को टैक्स फ्री किया जाए, इसके लिए रविकिशन के द्वारा मांग की गई है और साथ ही इसके लिए राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम के द्वारा बिहार सरकार में वित्त विभाग के अपर मुख्य सचिव को अनुरोध पत्र भी भेजा गया है। मालूम हो कि इस फिल्म को लेकर भारतीय फुटबॉल टीम के पूर्व कप्तान और पद्मश्री सम्मान से सम्मानित बाईचुंग भूटिया के द्वारा भी सराहना की गई है और साथ ही दर्शकों से अपील भी की गई है कि वह इस फिल्म को जरूर देखें। गायघाट के पास जाने कब से चलने लगेंगी गाड़ियां। बिहार की राजधानी पटना के जेपी गंगा पथ में गायघाट के पास से लांचर के हटाने का काम शुरू कर दिया गया है, जिसे 15 दिनों में पूरा कर लिया जाएगा। बता दें कि लांचर को हटाए जाने के बाद उस पर सुपर गर्डर चढ़ाने का काम किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिलहाल गायघाट के पास गंगा पथ का काम अंतिम चरण में है। ऐसे में इस काम के पूरा होते ही ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि पंद्रह जुलाई से दीघा से गायघाट तक वाहन के परिचालन की शुरुआत हो जाएगी। मालूम हो कि अगर वाहन के परिचालन की शुरुआत हो जाती है तो गायघाट से दीघा आने में लोगों को लगभग 20 से 25 मिनट लगेंगे, जिससे कि उनके समय में काफी बचत होगी और साथ ही गांधी मैदान से गायघाट आने जाने में अशोक राजपथ में होने वाले जाम से भी लोगों को राहत मिलेगी। मालूम हो कि ऐसी संभावना जताई जा रही है कि वर्ष 2025 के जनवरी महीने तक जेपी गंगा पथ पूरा हो जाएगा। मंत्री आफाक आलम की अचानक बिगड़ी तबीयत, मिलने पहुंचे सीएम नीतीश। बिहार सरकार के पशुपालन एवं मत्स्य मंत्री आफाक आलम की तबीयत अचानक बिगड़ गई, जिसके बाद उन्हें आनन फानन में पूर्णिया से एयरलिफ्ट कर पटना लाया गया, जहां उन्हें मेदांता अस्पताल में भर्ती कराया गया और फिलहाल उनका इलाज चल रहा है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार आफाक आलम को ब्रेन स्ट्रोक आया था। वहीं जैसे ही इस बात की सूचना बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को मिली, वो तुरंत उनसे मिलने के लिए मेदांता अस्पताल पहुंचे। मालूम हो कि इस दौरान सीएम नीतीश के द्वारा चिकित्सकों से बातचीत की गई और साथ ही उनकी देखरेख को लेकर भी निर्देश दिए गए। वहीं सीएम नीतीश के अलावा मंत्री से अस्पताल में मिलने के लिए मंत्री अशोक चौधरी और विजय कुमार सिन्हा भी पहुंचे। मालूम हो कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार मंत्री आफाक आलम की स्थिति गंभीर बताई जा रही है।
राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश पर जेडीयू का आरोप। बीते दिन पीएम मोदी के द्वारा देश को नए संसद भवन का सौगात दिया गया। इस दौरान राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश भी इस कार्यक्रम में शामिल हुए, जो जेडीयू के राज्यसभा सांसद भी हैं। इसे लेकर अब जेडीयू प्रवक्ता नीरज कुमार के द्वारा हरिवंश पर आरोप लगाया गया है। उन्होंने कहा कि देश के उपराष्ट्रपति जो राज्यसभा के सभापति हैं, उन्हें कार्यक्रम में नहीं बुलाया गया। वहीं उपसभापति के तौर पर वहां हरिवंश मौजूद रहे, जो दिखाता है कि आपका दिल कहीं और लग रहा है। इसके साथ ही संसद के उद्घाटन के दौरान साधु संतों के समूह के संसद में प्रवेश पर तंज कसते हुए कहा कि यह तस्वीर जयप्रकाश नारायण को भी दुखी कर रही होगी, जबकि जेपी के उसी सिताब दियारा वाले हरिवंश ऐसे समारोह में शामिल हो रहे थे। एक और राज्यसभा के सभापति का मान मर्दन हो रहा, जबकि हरिवंश पर भी सभापति की मर्यादा को अक्षुण्ण रखने का दायित्व था, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। यह साफ दिखता है कि पद के लिए जमीर से समझौता कर लिया। Asia Cup 2023 में पाकिस्तान के हाइब्रिड मॉडल के पक्ष में नहीं भारत। भारतीय क्रिकेट बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के द्वारा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष नजम सेठी के एशिया कप को लेकर हाइब्रिड मॉडल का समर्थन करने से इनकार किया है। ऐसे में अब इसका अंतिम फैसला केवल एसीसी कार्यकारी बोर्ड की बैठक में लिया जाएगा, जिसे जैसा को तलब करना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एसीसी कार्यकारी निकाय में पच्चीस सदस्य हैं। इसमें पांच टेस्ट खेलने वाले देश भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका और अफगानिस्तान, तीन वनडे और टी ट्वेंटी I के वाले देश और सत्रह देश सिर्फ टी ट्वेंटी के साथ शामिल है। मालूम हो कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के प्रमुख नजम सेठी ने एसीसी को बताया कि दो देशों में एशिया कप होने का मतलब प्रसारकों के लिए दोगुना लाभ है, लेकिन बीसीसीआई को लगता है कि यह एक बुरा विचार है क्योंकि यूएई न्यूट्रल स्थान नहीं हो सकता है। बता दें, कप में शुरुआत के चार मैच और दो सुपर मैच पाकिस्तान में होंगे। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य पांच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात सात रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव पांच शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है शंकर मुखिया, अनवर करीम खान, उमेश सिसदेव, पी के पासवान, कृष्ण कुमार यादव, मोहम्मद सकीर हुसैन, कुमारी संजना, राजकिशोर महतो, सुशील कुमार मोदी, रंजीत मिश्रा, मृत्युंजय कुमार, मोहम्मद वासिम अंसारी, मुकेश कुमार, मोहम्मद अंजर, अनुप कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में गर्मियों में भूजल की स्थिति कैसी रहती है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।